मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत तीन राज्यों के चुनाव में कांग्रेस की हार पर गुरुवार को मंथन हुआ। कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में सबसे ज्यादा निशाने पर Kamalnath रहे, जिनके भरोसे पार्टी को मध्य प्रदेश की सत्ता मिलने की उम्मीद थी, जहां बीते बीस सालों से भाजपा सत्ता पर काबिज है। फिर भी कांग्रेस की यहां करारी हार हुई और इसका असर मीटिंग में देखने को मिला। एक तरफ कई नेताओं ने Kamalnath पर निशाना साधा तो कुछ नेताओं ने Rahul Gandhi से अपील की कि वे भारत जोड़ो यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत करें। कई नेताओं ने मांग की कि लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों पर समय रहते ही फैसला लिया जाए। बैठक में Rahul Gandhi ने यह माना कि पार्टी ने तीन राज्यों में अच्छे से कैंपेन नहीं किया, जबकि तेलंगाना में अच्छी मेहनत हुई थी। मीटिंग में कई नेताओं ने Kamalnath और कुछ ने तो दिग्विजय सिंह की भी खामियां गिनाई। इन दोनों नेताओं को ही मध्य प्रदेश में कमान दी गई थी और यहां पर Rahul Gandhi ने भी कम ही समय दिया था। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel भी निशाने पर रहे, जहां कांग्रेस अपनी जीत मानकर चल रही थी। इस दौरान यह भी चर्चा हुई कि Kamalnath और Bhupesh Baghel दूसरे नेताओं की नहीं सुन रहे थे। यहां तक कि Kamalnath ने तो केंद्रीय नेतृत्व को नजरअंदाज भी कर दिया था। मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस दौरान Kamalnath की रणनीति पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि कई बार Kamalnath मीटिंग ही छोड़कर चल दिए, जब वह सलाह से असहमत नजर आए। मुकुल वासनिक ने तो नारे पर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि चुनाव में एक नारा जय जय Kamalnath भी था। यह ऐसा ही था जैसे चुनाव Kamalnath के नाम पर ही लड़ा जा रहा हो और उसमें पार्टी का कोई मतलब ही न हो। इस दौरान यह भी चर्चा हुई कि कांग्रेस का तीनों राज्यों में वोट फीसदी लगभग पहले जैसा ही रहा, लेकिन भाजपा ने बहुजन समाज पार्टी और कुछ आदिवासी दलों के हिस्से का वोट झटक कर अपनी ताकत बढ़ा ली। इस दौरान दिग्विजय सिंह अलग ही तेवर में दिखे और उन्होंने केंद्रीय नेतृत्व पर भी ठीकरा फोड़ दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कमेटी लगातार अपने महासचिवों को बदलती रहती है। मीटिंग में सुरजेवाला ने कहा कि भाजपा का बूथ लेवल मैनेजमेंट बहुत मजबूत था। इस पर Rahul Gandhi ने कहा कि इन राज्यों में कांग्रेस पहले भाजपा को हरा चुकी है, इसीलिए हमारी कहीं खामी जरूर रही है। जनता का हमारे प्रति समर्थन बना हुआ है। इसी बीच शशि थरूर ने आगे की प्लानिंग पर जोर देते हुए कहा कि लोकसभा चुनाव के लिए हमें अब उम्मीदवार तय करना शुरू कर देना चाहिए। थरूर ने कहा कि यदि हम अभी से उम्मीदवार तय कर दें तो उनके पास जमीन पर काम करने का वक्त रहेगा। प्रियंका गांधी और मनीष तिवारी ने भी ऐसी ही बात कही। दोनों नेताओं ने कहा कि हमें अब लोकसभा के लिए एकजुट होना चाहिए और अभी से उम्मीदवार तय करके प्रचार करना चाहिए। इसके अलावा इंडिया अलायंस के साथ सीटों के समझौते पर भी तत्काल बातचीत शुरू करने पर भी सहमति बनी, ताकि उसके हिसाब से रणनीति तैयार की जा सके। कांग्रेस की ओर से जल्द ही मैनिफेस्टो भी तैयार करना शुरू हो जाएगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news चौबीस।